हाँ जी दोस्तों, कितना मैं साइरस और आज का वीडियो है जिसमें हम बात करने वाले हैं कौन से ऐसे सीड्स हैं जो आपको डेली बेसिस पे खाने चाहिए, कौन सा ऐसा सीड है जो सबसे बेहतर है, चाहे मैं Pigmentation/Melasma की बात करूं या आपकी हेल्दी Glowing Skin के बारे में बात करूं, कौन सा सीड आपको लेना चाहिए, कब लेना चाहिए और इनको खाने का तरीका क्या है, सबसे बेहतर सीड क्या है, इस पे बात करेंगे। दोस्तों हम लोग सीड्स खाते हैं ओमेगा 3 के लिए। जब ओमेगा 3 की बात है तो यहाँ पे हम रिव्यू करने वाले हैं एनवेदा का omega 3 fish oil capsule. So जल्दी से शुरू करते हैं अपना वीडियो। पहली बार आए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि जब भी मैं फिटनेस, ग्रूमिंग, हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों flaxseed को खाने का सबसे अच्छा तरीका होता है, आप पानी में रात को भिगो दो, सुबह उसको चाहे आप ओट्स में डाल लो, स्मूदी में डाल लो, दही में डाल लो, सब्जी में डाल लो, रोटी में डाल लो, जैसे मर्जी आप खा सकते हैं, चाहे आप पानी से निगल भी लो। जो पानी में आप भिगोते हैं उस पानी को हमेशा फेंक दो, क्योंकि उस पानी के अंदर जो होता है वो एंटी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, उसको फेंक दो, उसको नहीं यूज़ करने की ज़रूरत। अब flaxseed की प्रॉब्लम क्या है, ये इतने चिकने होते हैं कि जैसे हम बॉडी में जाते हैं वैसे ही बाहर भी आ जाते हैं। कुछ परसेंटेज ऐसा है कि बॉडी इसको अच्छे से डाइजेस्ट नहीं कर पाती, बॉडी इसको ब्रेक डाउन नहीं कर पाती, जिसकी वजह से ये डाइजेस्ट नहीं हो पाता। तो सबसे अच्छा तरीका क्या रहता है, आप इसको तवे पे ढाई से तीन मिनट तक रोस्ट कर लो, फिर उसका पाउडर बना लो। उस पाउडर्ड फॉर्म को आप हर रोज़ दो चम्मच खा सकते हैं। जैसे मैंने बताया, जैसे मर्जी खाना है, आइडिया है कि आपके पेट के अंदर जाना चाहिए। अगर मैं chia seed की बात करता हूं, chia seed को रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, इसको आप पानी में भिगो दो रात को और ये काफ़ी फूल भी जाता है। और इसको ओट्स में डाल लो, स्मूदी में डाल लो, सब्जी में डाल लो, दाल में डाल लो, दही में डाल लो, जैसे मर्जी आप इसको खा सकते हैं। अगर मैं pumpkin seeds की बात करूं तो इसको भी आप रात को भिगो सकते हो और सुबह स्मूदी वगैरह में डाल सकते हो, या फिर आप इसको तवे पे थोड़ा सा रोस्ट कर सकते हो। उसको रोस्ट करने के बाद उसको थोड़ा सा पीस लो और उसको आप सब्जी में डालो, सलाद में डाल लो, ओट्स में डाल लो, स्मूदी में डाल लो, दही में डाल लो, पानी के साथ ही ले लो, जैसे मर्जी आप ले सकते हैं। अब बात करते हैं सेसमी सीड, जिसे हम हिंदी में तिल के बीज भी कहते हैं। तिल के बीज को सर्दियों में लिया जाता है क्योंकि ये बॉडी के जो टेम्परेचर है उसे बैलेंस करके रखता है सर्दियों में। आप इसको भी रोस्ट कर सकते हैं, आप भिगो सकते हैं, जैसे मर्जी ले सकते हैं इसको, इसकी कोई दिक्कत नहीं है। अब जब सीड्स की बात करता हूं तो इस बात को ध्यान दें, सीड्स में होता है फाइबर, इसमें होते हैं कुछ मिनरल्स होते हैं, थोड़ा सा प्रोटीन होता है और ओमेगा 3 होता है। यूजुअली जो सीड्स होते हैं उनको ओमेगा 3 के लिए लिया जाता है। अब इनमें से कौन बेहतर है उस पर बाद में बात करते हैं। यहाँ पे हम रिव्यू करते हैं एनवेदा का ओमेगा 3 फिश ऑयल। दोस्तों ये बहुत अच्छा ब्रांड है क्योंकि मैं पिछले तीन सालों से ओमेगा 3 का जो फिश ऑयल कैप्सूल है मैं यूज़ कर रहा हूँ। इसका सबसे अच्छी खासियत ये है कि प्राइस वाइज बहुत अफोर्डेबल है। आपको काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में 60 कैप्सूल्स मिल जाते हैं, यानी कि दो महीने आपका आराम से निकल जाता है।
नेक्स्ट इसकी खासियत क्या आती है कि आप अगर एक कैप्सूल लेते हैं तो आपको एक कैप्सूल में 1000 mg ओमेगा 3 की डोजेज मिल जाती है, जो कि आपकी डेली रिकमेंडेड डोजेज है। अब मार्केट में जितने भी ब्रांड आते हैं, आपने देखा होगा अक्सर उनमें 1000 ओमेगा 3 डोजेज लेने के लिए आपसे दो या तीन कैप्सूल लेने पड़ते हैं, जिसकी वजह से वो ज़्यादा महंगे पड़ते हैं। ये आपको प्राइस वाइज दो महीने निकल जाएगा, एक ही कैप्सूल में आपको वन थाउजेंड की डोजेज मिल जाएगी। फिर उसके बाद कई बार प्रॉब्लम क्या आती है, फिश ऑयल कैप्सूल खाने के बाद थोड़े से आपको डकार आने लगते हैं, लेकिन इसमें ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आती। मैं पिछले तीन सालों से इस्तेमाल कर रहा हूं और मुझे कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई। फिर दोस्तों इसमें कोई भी हैवी मेटल्स, कलर्स, फिलर्स या कोई भी हार्मफुल केमिकल नहीं डाला गया जो इसको खास बना देता है। description बॉक्स में लिंक है, आप खरीदिए और मुझे ज़रूर बताएं आपको इसका परफॉर्मेंस कैसे लगता है। दोस्तों हम फिश ऑयल खाते हैं ताकि हमारा ब्लड फ्लो है वो इंप्रूव हो। जब हमारा ब्लड फ्लो इंप्रूव होता है तो ब्लड के थ्रू जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं वो बॉडी के अलग-अलग जगह पे ट्रेवल करते हैं। जैसे ये ब्लड जब अच्छे से हमारे बालों के जड़ों तक पहुंचता है तो ये खुराक को लेके पहुंचता है, जिसकी वजह से हमारे जो हेयर फॉलिकल्स हैं वो ज़्यादा मजबूत होते हैं, हमारे जो बाल हैं ज़्यादा मजबूत होते हैं, हमारी स्किन में ग्लो आता है, हमारी आंखों के लिए, बॉडी के लिए और हमारे हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। सो मैं हमेशा सबको रेकमेंड करता हूँ आपको ओमेगा थ्री डेली बेसिस पे वन थाउजेंड एम जी डोजेज ज़रूर लेनी चाहिए। और जहाँ तक ब्रांड की बात है, एनवेदा एक बहुत अच्छा ब्रांड है जो प्राइस वाइज अफोर्डेबल है, महंगा नहीं है, दो महीने आराम से आपके निकल जाएंगे। description बॉक्स में लिंक है, आप खरीदी खरीदिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा आपको कैसे लगा। ये तो हमने अब ओमेगा थ्री की बात करी। दोस्तों क्या होता है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि क्या हम ज़्यादा ले सकते हैं। देखिए एक बात को हमेशा समझे, किसी भी बीज को दो छोटे चम्मच से ज़्यादा नहीं लेना होता है। बहुत सारे लोग कहते हैं सर जी हमें गर्मी हो जाएगी, इसकी तासीर गर्म होती है। दोस्तों आपको कटोरी भर के थोड़ा खाना है, आपको केवल दो छोटे चम्मच ही खाने हैं, ठीक है। अब बात करते हैं जिस टॉपिक पे मैंने वीडियो बनाया है, इन सब में से बेहतर सीड्स कौन सा है। दोस्तों जो जिस जिस किसी ने भी न्यूट्रिशन को पढ़ा है वो इस बात को जानता है कि कभी भी न्यूट्रिशन को इस तरह से कंपेयर नहीं किया जा सकता। flaxseed की अपनी एक इंपॉर्टेंस है, chia seed की अपनी इंपॉर्टेंस है, ऐसे ही pumpkin seeds और sesame seeds की अपनी इंपॉर्टेंस है। अब क्या होता है, किसी बीज में मान लो कोई न्यूट्रिएंट्स थोड़ा बहुत कम होता है, लेकिन बाकी के न्यूट्रिएंट्स बढ़ जाते हैं। अगर मैं chia seed की बात करूं तो इसमें हेल्दी फैट भी होता है, flaxseed में इतना ज़्यादा हेल्दी फैट नहीं होता है, लेकिन बाकी के न्यूट्रिएंट्स बैलेंस हो जाते हैं। सो कभी भी आप न्यूट्रिशन में ऐसा मत सोचिए कौन सा बीज सबसे बेहतर है। सेसमी सीड को सर्दियों में ले सकते हैं आप, pumpkin seed को जब मर्जी ले सकते हैं, chia seed, flaxseed को भी जब मर्जी ले सकते हैं। सो सबसे अच्छा तरीका क्या रहता है, सबसे पहले आप flaxseed ट्राई करें। flaxseed जब खत्म हो जाए तो फिर आप chia seed पे आ जाएं। जब chia seed खत्म हो जाए फिर आप pumpkin seeds पे आ जाएं। जब pumpkin seeds खत्म हो जाएं फिर आप sesame seeds पे आ सकते हैं। इस तरह से क्या होता है, आपकी बॉडी को आदत पड़ने लगती है नई नई चीज़ों को एडजस्ट करने के लिए। तो आपको अलग अलग न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, अलग अलग डोजेज में न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, आपकी बॉडी ग्रो करती है। सो, कभी भी न्यूट्रिशन में ऐसा नहीं सोचना कि कौन सा फल अच्छा है, कौन सी वेजिटेबल अच्छी है, कौन सा सीड्स अच्छा है, कौन सा नट्स अच्छा है। जिस किसी ने भी न्यूट्रिशन को पढ़ा है अच्छे से, वो कभी ये नहीं कहेगा कि फलानी चीज़ ज़्यादा अच्छी है, फलानी चीज़ ले लो, ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो मैंने जो बताया है ये चारों सीड्स का अपना एक इंपॉर्टेंस है। इसमें ओमेगा थ्री होता है, फाइबर होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं और आपको केवल दो चम्मच ही खाना है। अगर आप में से कोई लोग ये कहते हैं कि सर हम मिक्स करके सीड्स ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। मिक्स करने के बाद भी आपको केवल दो चम्मच ही सीड्स लेने हैं पूरे 24 घंटे के अंदर, इससे ज़्यादा नहीं लेने, ठीक है। सीड्स को आप जैसे मर्जी खा सकते हैं। सो सीड्स को एंजॉय करें और जहाँ पे आपको लगे आपकी डाइट में ओमेगा थ्री की कमी है तो आप सप्लीमेंट का सहारा बिल्कुल ले सकते हैं। एनवेदा का जो omega three fish oil capsule है, इसका description बॉक्स में लिंक है, खरीदिएगा और मुझे बताइएगा आपको परफॉर्मेंस कैसे लगा। उम्मीद है मैंने आपके सवालों का जवाब दे दिया है कि कौन सा सीड्स खाना चाहिए, कौन सा नहीं खाना चाहिए। हर सीड्स की अपनी एक इंपॉर्टेंस है, इसको हमेशा याद रखिए। कोई भी व्यक्ति अगर मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहता है तो INSTAGRAM पे आ जाएं। फ्राइडे को रात को नौ बजे मैं लाइव आता हूँ। मैं यूट्यूब पे भी कभी कभी लाइव आ जाता हूँ और कोई भी व्यक्ति मुझे सपोर्ट कर सकता है, मेरा चैनल है, ज्वाइन कर सकता है, मेरा ज्वाइन का बटन है, मेंबर बन सकता है मेरा। और मेरा व्लॉगिंग चैनल है साइरस वीरा, description बॉक्स में लिंक है, ज़रूर आप सब्सक्राइब कीजिए। मज़ा आता है जब आप व्लॉग्स देखते हैं। हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि हमारे वन मिलियन सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं। I am very very excited. Thank you so much for watching this video. Keep growing, spread the love. हाँ जी दोस्तों, कितना मैं साइरस। हाँ।